Hello friends, welcome to this video. और ये वीडियो है हमारा RBI Grade B 2021 का फ़ेज़ टू का cutoff prediction का वीडियो। और आपको पता है every year I predict the cut offs of phase one examination, phase two examination. Sometimes cut offs are accurate, sometimes are not accurate because it is based on lot of factors. तो अभी हम देखेंगे कि एग्जैक्टली क्या cutoff आने वाला है इस साल, और ये प्रेडिक्शन है, ये प्रेडिक्शन बराबर भी आ सकता है और गलत भी आ सकता है। तो मैंने कुछ एक बेसिस बनाए हुए हैं, उस बेसिस पे मैंने ये प्रेडिक्शन किया है। तो ये अभी एक अनाउंसमेंट है, आप सबको पता ही होगा कि मेरा जो पहला अर्लियर प्लेटफॉर्म था वो टारगेट आरबीआई और सीपी जोशी सर का जो आरबीआई में एजीएम रह चुके हैं, उनका ये ixambee का प्लेटफॉर्म अभी हम एक जॉइंट काम कर रहे हैं। And now I will work under the banner of ixambee only. तो आप यह सबको एक अपडेट है, ये आपको पता चलना चाहिए। And we will come with best features of both the platform. जैसे कुछ मेरे कुछ आइडियाज़ थे है और कुछ सीपी सर के भी आइडियाज़ है, तो हम करके आपको एक बेस्ट, हम इसको कहेंगे वैल्यू फॉर मनी देने का हम आगे ट्राई करेंगे। तो यहाँ पर मैंने जो प्रेडिक्शन किया है उसमें तीन चार फैक्टर्स मैंने कंसिडर किए हैं। तो सबसे पहला जो फैक्टर है वो है मैंने पोल्स कंडक्ट किए थे। मैं आप, आपको आगे बताऊंगा कि मैंने अलग-अलग पोल्स कंडक्ट किए थे, जैसे स्टूडेंट्स को कितना स्कोर आ रहा है ऑब्जेक्टिव में, उन्होंने डिस्क्रिप्टिव में कैसे आंसर्स लिखे हैं, तो उसके बेसिस पे है। दूसरा जो फैक्टर है वो है direct interaction with the students. तो जो मेरे स्टूडेंट्स थे और काफ़ी बाकी भी स्टूडेंट्स हैं जिनके साथ मैं कंटिन्यूसली इंटरेक्शन करता हूँ, उनके साथ मैंने जो डायरेक्ट इंटरेक्शन किया है उससे भी मुझे कुछ फीडबैक मिला है। तीसरा एक है वैकेंसीज, ठीक है, जितनी वैकेंसीज थी लास्ट अगर आप देखेंगे ये साल में तो 270 वैकेंसीज थी। हम जर्नलिस्ट पोस्ट के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। जर्नलिस्ट पोस्ट मतलब आरबीआई में थ्री टाइप्स के रिक्रूटमेंट होते हैं। एक है जर्नलिस्ट पोस्ट, दूसरा होता है DEPR, department of economic and policy research, and third होता है DSIM, department of statistics and information management. तो हम, हम सिर्फ बात कर रहे हैं जर्नलिस्ट पोस्ट के लिए। तो तीसरी बात होगी वैकेंसीज। और फोर्थ है आपका जो प्रीवियस ट्रेंड है, ठीक है, प्रीवियस ट्रेंड मतलब इसमें ट्रेंड आप दो तीन तरीके से कह सकते हैं कि जैसे पहले डिस्क्रिप्टिव पेपर्स होते थे 2015 के पहले, यानी कि 11, 12, 13, 14, उसमें कैसे cutoff रह चुके हैं। उसके बाद फिर 15, 16, 17, 18, 19 में कम्प्लीटली ऑब्जेक्टिव पेपर था, सिर्फ इंग्लिश का डिस्क्रिप्टिव पेपर होता था, तो उसके बेसिस पे भी मैंने कुछ इन्फॉर्मेशन निकालने का ट्राई किया है। एंड फिफ्थ पार्ट है, हम कहते हैं मेरा कुछ अंडरस्टैंडिंग जो है एग्ज़ाम के बारे में, उसके बेसिस पे, जैसे हम कहते हैं ना आपका इंट्यूशन क्या है या आपका जजमेंट क्या है, तो ये पांच फैक्टर पे हमने, मैंने इस पे काम किया है, उसके बेसिस पे मैंने cutoff प्रेडिक्ट किया है।
तो ये देखो, ये मेरा cutoff प्रेडिक्शन था इस साल का, इस साल का मेरा प्रेडिक्शन था फेज़ वन के लिए। तो आपने देखा होगा जब मैं ये वीडियो बना रहा था, मेरा ये वीडियो यूट्यूब चैनल पे अवेलेबल है, मेरा जो यूट्यूब चैनल टारगेट आरबीआई, वहाँ पर आप जाके देख सकते हो। मैंने ये जब मैं वीडियो बना रहा था मैंने कहा था कि ये इस टाइप का cutoff हो सकता है, ठीक है, क्योंकि ये था 25% का। वो क्या करते हैं, एक स्ट्रेट फॉरवर्ड रूल लगा देते हैं, जैसे सारे सेक्शन का cutoff 25% या सारे सेक्शन का cutoff 20%। तो उन्होंने इस बार ये सेक्शन cutoff दिया है। स्टिल मैंने हर सेक्शन के लिए अलग से भी cutoff रेडी किया था कि जी जी ए का इतना होगा, रीजनिंग का इतना होगा, इंग्लिश का इतना, क्वांट का इतना। तो मेरे ओवरऑल सारे सेक्शन के सेक्शन cutoff भी करेक्ट आए हैं एंड ओवरऑल जो cutoff था आरबीआई का वो 66 और 67 के बीच में है, तो वो भी मेरे प्रेडिक्शन से बराबर आया था। यानी कि मैंने जो अंदाज़ा किया था, हम जिसको कहते हैं ना प्रेडिक्ट किया था, और ये प्रेडिक्शन भी मेरे स्टूडेंट्स के इंटरेक्शन के बाद ही मैंने डिसाइड किया था। ये ऐसा नहीं है कुछ मेरे मन में आ गया और मैंने बता दिया, ऐसा नहीं था। इसका हम कह सकते हैं थोड़ा साइंटिफिक बेस है और थोड़ा हम उसको कहते हैं आपका इंट्यूशन क्या है, उसके बेसिस पे मैंने ये बनाया था। तो अभी देखते हैं क्या है कि प्रीलिम्स में ये एक आरटीआई रिप्लाई था, आ, मैंने किसी Telegram ग्रुप से लिया है ये। तो उन्होंने पूछा था आरटीआई में, राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट में, कि कितने लोगों को सिलेक्ट करते। तो उन्होंने बताया था प्रीलिम्स के लिए, यानी कि फेज़ वन के लिए वो वन पोजीशन के लिए, वन वैकेंसी के लिए फिफ्टीन स्टूडेंट्स को सिलेक्ट करेंगे फेज़ टू अपीयर होने के लिए, ठीक है। तो अभी क्या है, अभी जितने लोगों ने फेज़ टू का एग्ज़ाम दिया है उसमें एवरी 3.5 स्टूडेंट्स के लिए एक, यानी कि सात स्टूडेंट के पीछे दो वैकेंसीज के पीछे दो लोगों को सेलेक्ट करेंगे। यानी कि अगर जितनी वैकेंसीज है उसके 3.5 टाइम्स। तो अगर आप देखेंगे अगर 270 वैकेंसीज है तो इसका 3.5 टाइम्स मतलब क्या होता है, 270 प्लस 270 प्लस 270, ये हो गया 810 और इसमें आप 135 ऐड करेंगे तो ये हो गया आपका 3.5 परसेंट, तो ये हो गया 945। तो इस साल वो RBI grade B DR generalist post के लिए 945, तो ये कभी कभी राउंड फिगर में थाउजेंड लोगों को भी बुला सकते हैं वो, ठीक है। यानी कि क्या होता है, जैसे मान लो उन्होंने फेज़ टू का किसी सेक्शन के लिए cutoff आ गया वन, जैसे मान लो 180 या 160, तो उस नंबर पे जितने लोग होंगे फिर उनको वो सारे के सारे लोगों को बुलाएंगे। तो ये एग्जैक्ट 3.5 ना होके कभी कभी 3.5 3.6 भी हो सकता है। ये आपको पता होना चाहिए कि कितने स्टूडेंट्स को अभी वो इंटरव्यू के लिए बुलाने बुलाने वाले हैं। तो जैसे मैंने कहा ना आपको कि मैंने पोल्स कंडक्ट किए, तो ये मेरा पोल था। मैंने आप स्टूडेंट्स को पूछा था कि आपको क्या लगता है कितना cutoff आएगा, तो 72 स्टूडेंट्स ने कहा कि 161 से 170 के बीच में आएगा। फिर बाकी 56 लोगों ने कहा 171 टू 180 के बीच में आएगा। 34 स्टूडेंट्स ने कहा 181 191 के बीच में आएगा। तो मैंने ये सारे जो फैक्टर है मैंने सबको डिस्काउंट उसमें किया हुआ है।
ठीक है, अभी मैंने ये भी पूछा था, देखो क्या है डिस्क्रिप्टिव जो पेपर है उसमें हम उसमें उसको ऑब्जेक्टिफाई या क्वांटिफाई करना कभी-कभी डिफिकल्ट हो जाता है। तो मैंने उन्होंने मैंने स्टूडेंट्स को पूछा था, जैसे 15 मार्कर क्वेश्चन के लिए आरबीआई ने कहा था कि आपको सिक्सटी सिक्स हंड्रेड वर्ड्स में लिखना है। तो मैंने इस पोल में ये पूछा था कि जी कितने ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने 75% लिमिट से ज़्यादा लिखा है, यानी कि 450 वर्ड्स से ज़्यादा आंसर लिखा है। तो, अ, 72 स्टूडेंट्स ने कहा था कि हमने सेवन, अ, 75% जो वर्ड लिमिट है यानी कि 450 वर्ड्स, और जो 10 मार्कर के लिए 400 वर्ड्स था उसमें हमने 300 के ऊपर वर्ड्स लिखे। तो इससे भी मुझे थोड़ा एक अंदाज़ा आ गया था कि कितने लोगों ने कितने लेवल तक क्वेश्चन अटेम्प्ट किया है। और एक ये था कि मैंने ये भी पूछा था कि ईएसआई और एफएम का जो ऑब्जेक्टिव का वेटेज था वो था 100 मार्क्स, तो वो 100 मार्क्स में से आपको कितने आने वाले हैं स्टूडेंट्स को मैंने ये पूछा था पोल में। तो 128 स्टूडेंट्स ने कहा था कि 50 से 60 के बीच में मिलेगा, 73 स्टूडेंट ने कहा था 61 टू 70, 53 स्टूडेंट ने कहा था 71 टू 90, कुछ छः लोग ऐसे थे जिन्होंने कहा था 81 टू 90 और 5 लोग ऐसे भी थे जिन्होंने कहा था 90 के ऊपर मार्क्स मिले। तो ये जो पोल होते हैं इसमें ऑथेंटिसिटी आप कह सकते हैं कि ऐसा नहीं है कि 100% ऑथेंटिक हो गई ये स्टूडेंट्स के रिस्पॉन्स, लेकिन मेरा ये एक्सपीरियंस है नियर अबाउट 80 टू 85% ये जो रिस्पॉन्सेस होते हैं ये जेन्युइन होते हैं। क्योंकि मैंने ऑलरेडी पहले ही लिखा था कि आप जो लोगों ने फेज़ टू का एग्ज़ाम दिया है और आप जेन्युइनली इसको मार्क कीजिए, क्योंकि इसका फ़ायदा आपको ही होने वाला है और जो नए स्टूडेंट है अगले साल अपीयर करने वाले उनको भी इसका फ़ायदा होने वाला है। तो इसलिए मुझे लगता है नियर अबाउट 80 टू 90% रिस्पॉन्स जेन्युइन होने के चांसेस है। तो ये मेरा प्रीवियस cutoff था, जैसे मान लो 2018 का cutoff था, मैंने जितना प्रेडिक्ट किया था मान लो 205 प्लस और माइनस फाइव मैंने प्रेडिक्ट किया था फेज़ वन, फेज़ टू के लिए, तो इतना आया था, यानी कि उसी रेंज में आया था। फिर मैंने उसको फाइनल cutoff भी प्रेडिक्ट किया था, वो भी उसी रेंज में था, और मैंने टॉपर के मार्क्स भी प्रेडिक्ट किए तो वो भी सही आए थे। यानी कि 2018 में मेरे सारे के सारे प्रेडिक्शंस, फेज़ टू का प्रेडिक्शन, फाइनल cutoff का प्रेडिक्शन और टॉपर के मार्क का प्रेडिक्शन, तीनों के तीनों बराबर आए थे 2018 में। फिर बाद में 2019 में मैंने फिर से ये एक्सरसाइज किया था, यहाँ पर भी मैंने बताया था 190 प्लस माइनस फाइव, ये भी सही आया था। फिर फाइनल cutoff 235 मैंने कहा था प्लस और माइनस फाइव, ये भी कहा था, और टॉपर के मार्क्स 265 प्लस और माइनस फाइव, ये भी 266 करेक्ट आए थे, यानी कि तीनों के तीनों करेक्ट आए थे। तो ये क्या होता है कि फेज़ टू में cutoff प्रेडिक्शन करना थोड़ा सा आसान हो जाता है, क्योंकि वहाँ पर अलग-अलग शिफ्ट नहीं होती है। अदरवाइज़ अगर मल्टीपल शिफ्ट है तो वहाँ पर cutoff प्रेडिक्शन में दिक्कत आ सकती है। तो अभी ये साल का cutoff मैंने कितना प्रेडिक्ट किया, और देखो ये cutoff प्रेडिक्शन मैं 2015 से कर रहा हूँ। यहाँ पर cutoff नियर अबाउट बराबर आया था, यहाँ पर बराबर आया था, यहाँ पे काफ़ी फेल हो, हुआ था cutoff, अलग अलग रीजंस हो सकते हैं उसके, यहाँ पर बराबर आया था, यहाँ पर बराबर आया था। अभी ये है ये साल का cutoff, ठीक है। तो मैंने जो cutoff प्रेडिक्ट किया है वो है 172 प्लस और माइनस फाइव, यानी कि आप 167 से लेके 177 cutoff आने के चांसेस लगते हैं। और ये मैं फिर से आपको बताता हूँ कि ये बराबर भी आ सकता है और ये गलत भी आ सकता है, लेकिन आपको यानी कि जो लोगों ने मेंस एग्ज़ाम दिया है उनको भी एक आइडिया मिलना चाहिए कि आगे जाके उनको प्रिपरेशन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। लेकिन मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा, आपका स्कोर, आपका परफॉर्मेंस कैसा भी रहने दो, आपको इंटरव्यू का प्रिपरेशन करना चाहिए। और बाकी स्टूडेंट भी ऐसे हैं कि जो अगले साल के लिए prepare करिए 2022 एग्ज़ाम के लिए, उनको भी ये एक आइडिया अच्छा सा मिलेगा कि आपको किस एंगल से प्रिपरेशन करना चाहिए। तो ये था मेरा cutoff प्रेडिक्शन। और अगर आपको आगे भी इस टाइप के वीडियो चाहिए तो आप कमेंट में लिख सकते हो। और ये मेरा टारगेट आरबीआई का भी चैनल है, वो भी वर्किंग कंडीशन में रहेगा कुछ मोस्टली आगे टाइम के लिए। और ये अभी ना, नया जो हमारा मैं जिस प्लेटफॉर्म पे आ रहा हूँ आई ixambee का, वो भी वहाँ पर भी मैं वीडियो अपलोड करने वाला हूँ। So thank you and all the best for your upcoming examinations.